हरियाना के अमबला से सरमसार कर देने वाला मामला सामने आया है जहां गरीब युवक अपनी गर्वती पस्नी को रेडी पर रखकर सरकारी अस्पताल पहुचा लेकिन गेट पर ना तो स्टेचर थी और ना ही अस्पताल का स्टाफ जिसके चलते महिला ने कड़कडाती ठंड म रेडी पर ही बच्चे को जन्म देना पड़ा इस घटना के बाद अस्पताल में अफ्रात तफ्री मच गई और जच्चा और बच्चे को वाड में ले जाएगा इस मामले की जानकारी अस्पताल की सीनियर अधिकारियों सहित हर्याना की स्वास्त मंत्री को भी दी गई पीडित युअक ने बताया कि उसे क्या बार गवाहर लगाई पर किसी ने उसकी एक न सुनी जिसके चलते उसकी पतनी अस्पताल के गेट पर ही बच्चे को जन्म देना पड़ा हर्याना की स्वास्त मंत्री अनिल्वीज ने कहा कि मामले को गंभीरता से लिया जा रहा है और इसकी जांच करवाई जाएगी लापरवाही बरतने वाले स्टाफ और डॉक्टर के खलाब सक्त कारवाही की जाएगी वही नागरिक अस्पताल की प्रिंसिपल मेडिकल ऑफिसर संगीता सिंगला ने बताए कि उन्हें आज ही इस मामले में स्टाफ किलापरवाही की सिकायत मिली है जिस पर उन्होंने एक जाँच कमेटिक अठित की है जाँच रिपोर्ट आने पर इसमें दोसी जो भी पाया जाएगा उसके खलाब सक्त कारवाही की जाएगी पर दबारा किया है फिर उपर मिलागे फिर अबरां दर लेके किया है कि लानियरा में जी जाँच कहां चाहिए दपर से लिए देखें की जाँच करानी पड़ेगे कि इसके लिए डिलिवरी के लिए हम मुफ्त एंबुलेंस देते हैं अब वो बताया गया था नए बताया गया था सारा उसकी मैं जाँच कराऊंगा और अगर किशी के खिलाफ क कोई कमी पाई गई तो उसके खिलाब कारवी भी करूंगा परीजिनों का कहना है काफी देल तक जुन है वह वहां खड़े रहें कई बार वह अंदर डॉक्टरों के पास गए नर्सों के पास गए लेकिन बावजूद उसके जूए वह बहार नहीं बिलकुल इसकी जाँच क वियक्ति स्टाफ होगा या डॉक्टर होगा उसके गई सेक्शन ले लिया जाएगा उसको वार्निंग देंगे एक बर क्यों उठके उस पेशन को नहीं देखा गया हॉस्पटल के प्रांगन में हुआ तो क्या पेशन उस स्टेज में आया कि वो ही आते ही डिलिवर अगर कर गया था तो हमारी स्टाफ ऑन डूटी डॉक्टर ऑन डूटी को उसके पास आके उस